क्वेश्चन नंबर एक, एक वर्ग के घूर्णन सममिति का क्रम कितना है? उन सभी कोणों का माप बताएं जिससे यह स्पष्ट हो कि वर्ग एक घूर्णन सममित आकृति है। तो देखिए पहले हम समझेंगे कि घूर्णन सममिति होता क्या है। तो देखिए हम यहाँ पे पढ़ेंगे, एक समतलीय आकृति यदि एक संपूर्ण घूर्णन के दौरान एक से अधिक बार अपनी प्रारंभिक स्थिति को प्राप्त करता है तो इस आकृति को घूर्णन सममिति कहा जाता है। तो देखिए जैसे यहाँ पे वर्ग दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे देखिए ए बी सी डी क्या है, एक वर्ग है। तो ये देखिए ए यहाँ पे है, बी यहाँ पे, सी यहाँ पे, डी यहाँ पे, यानी प्रारंभिक स्थिति है ये। अब इसको 90 डिग्री घुमाते हैं तो देखिए जब 90 डिग्री घुमाएंगे तो ए कहाँ जाएगा, यहाँ पे। तो देखिए ए यहाँ पे आ गया, ए बी सी डी इस तरह से, ठीक है। फिर भी देखिए जैसा प्रारंभिक स्थिति था उसी तरह से होगा, ठीक है, यानी तो 90 डिग्री घूर्णन के बाद की स्थिति है यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे ए था, बी, अभी ए ऊपर हो गया, ए वाला भुजा जो ए बी था वो नीचे था यहाँ पे प्रारंभिक स्थिति में। तो जब 90 डिग्री घुमाया गया इसको तो क्या हो गया, ए बी देखिए यहाँ पे आ गया है बायां तरफ। अब देखिए फिर से 90 डिग्री घुमाया गया तो ए बी कहाँ चला गया, ऊपर में। देखिए 180 डिग्री घूर्णन के बाद की स्थिति, यानी 90 90 कितना हो जाएगा, 180। यहाँ पे देखिए प्रारंभिक स्थिति है, यहाँ पे 90 डिग्री घुमाया गया, यहाँ पे देखिए 90 90 कितना हो जाएगा, 180 डिग्री घूर्णन के बाद की स्थिति, ए बी ऊपर आ जाएगा। उसके बाद देखिए फिर 90 डिग्री घुमाया गया तो 180 और 90 कितना हो जाएगा, 270 डिग्री घूर्णन के बाद की स्थिति। तो ए बी अब देखिए दायां तरफ आ गया है। अब 360 डिग्री घूर्णन के बाद की स्थिति में देखिए 90 90 90 कितना होगा, नौ तीन सत्ताईस, दो सौ सत्तर डिग्री ये हुआ, चार बार घुमाया गया। तो देखिए अब ए बी फिर से प्रारंभिक स्थिति में आ गया है। यहाँ पे देखिए ए बी नीचे, यहाँ भी ए बी नीचे था, तो 360 डिग्री के बाद जैसा पहले था उसी तरह का स्थिति में आ गया है। लेकिन लेकिन इन सब घूर्णन के में देखिए जैसा प्रारंभिक स्थिति में था उसी तरह दिख रहा है। देखिए यहाँ पे वर्ग है, चारों भुजा बराबर है, तो इसको घुमा भी लें तो बात कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका चारों भुजा बराबर होता है वर्ग का। तो देखिए 90 डिग्री घुमाएंगे तो भी देखिए उसी तरह दिखेगा, 180 डिग्री भी दिखाएंगे घुमाएंगे तो भी प्रारंभिक स्थिति ही जैसा दिखेगा, 270 डिग्री भी तो घुमाएंगे तो प्रारंभिक स्थिति ही के जैसा दिखेगा, और 360 डिग्री घूर्णन के बाद भी जैसा है वैसा ही दिखेगा, ठीक है। तो इसी को कहते हैं हम क्या कहते हैं, देखिए एक समतलीय आकृति यदि एक संपूर्ण घूर्णन के दौरान एक से अधिक बार अपनी प्रारंभिक स्थिति को प्राप्त करता है, यानी जितना बार घुमाएंगे उतना बार जैसा पहले था वैसे ही रहेगा, ठीक है, उसी स्थिति को प्राप्त करेगा, तो इस आकृति को घूर्णन सममिति कहा जाएगा। देखिए अब दूसरा, एक संपूर्ण घूर्णन के दौरान एक आकृति जितने बार अपनी प्रारंभिक स्थिति को प्राप्त करता है उस संख्या को आकृति का घूर्णन सममिति का क्रम कहा जाता है। तो देखिए यहाँ पे घूर्णन सममिति का क्रम क्या होता है, तो जैसे यहाँ पे देखिए पहले प्रारंभिक स्थिति है, फिर 90 डिग्री घुमाया गया, तो फिर देखिए फिर से 180 डिग्री घुमाया गया, फिर 270 डिग्री और 360 डिग्री। तो यहाँ पे देखिए कितना बार में आ रहा है पहले जैसा, तो चार बार में देखिए एक दो तीन, चौथा बार में पहले जैसा आ रहा है। तो इसमें घूर्णन सममिति का क्रम कितना हो गया, एक दो तीन चार, क्योंकि चौथा जो स्टेप है उसमें पहले जैसा हो गया। देखिए प्रारंभिक स्थिति में जैसा था यहाँ पे उसी तरह हो गया। तो यहाँ पे घूर्णन सममिति का क्रम कितना हो गया, चार। तो वही यहाँ पे कह रहा है कि एक संपूर्ण घूर्णन के दौरान एक आकृति जितने बार अपनी प्रारंभिक स्थिति को प्राप्त करता है उस संख्या को आकृति का घूर्णन सममिति का क्रम कहा जाता है। अब देखिए तीसरा, ऐसा भी आकृति हो सकता है जिसमें घूर्णन और परावर्तन सममिति दोनों ही हो। अब देखिए परावर्तन सममिति क्या होता है, तो इसके पहले वाले प्रश्नमाला में हम पढ़ चुके हैं, जो जिसका कि सममिति अक्ष होता है उसी को परावर्तन सममिति कहते हैं। ठीक है, सममिति अक्ष हम समझ चुके हैं कि ऊपर हिस्सा और नीचे का हिस्सा एक जैसा हो या बायां हिस्सा या दायां हिस्सा एक जैसा हो, तो उसी को परावर्तन सममिति कहेंगे। ठीक है, तो यानी ऐसा भी आकृति होता है जिसमें घूर्णन घूर्णन के साथ साथ परावर्तन सममिति भी हो, और ऐसा भी आकृति हो सकता है जिसमें सिर्फ घूर्णन सममिति या सिर्फ परावर्तन सममिति हो। ठीक है, यानी घूर्णन सममिति भी हो सकता है या परावर्तन सममिति भी। तो पहला मैं कह रहा था कि एक वर्ग के घूर्णन सममिति का क्रम कितना है, तो उन सभी कोणों का माप बताएं जिससे स्पष्ट हो कि वर्ग एक घूर्णन सममिति आकृति है। तो देखिए यहाँ पे क्रम कितना है, चार है। ठीक है, एक दो तीन चार, ये वर्ग दिया और चौथा बार में अपना प्रारंभिक स्थिति प्राप्त कर रहा है। देखिए 360 डिग्री घूमने के बाद, तो इसका कौन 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 हो जाएगा, नब्बे, एक सौ अस्सी, दो सौ सत्तर और तीन सौ साठ। ठीक है, चार क्रम है तो चार कोण बनाएगा, तो नब्बे, एक सौ अस्सी, दो सौ सत्तर और तीन सौ साठ, तो यही हम लिख देंगे बस। तो पहला में हम लिखेंगे इसका आंसर, देखिए वर्ग के घूर्णन सममिति का क्रम चार है। कितना है? चार है। अब देखिए पूछ रहा है कि उन सभी कोणों का माप बताएं जिससे यह स्पष्ट हो कि वर्ग एक घूर्णन सममित आकृति है। तो देखिए कौन कौन सा कोण होगा, तो 90 डिग्री, देखिए यहाँ पे लिख देते हैं हम नीचे 90 डिग्री कॉमा 180 डिग्री पे हम उसको घुमा सकते हैं तो प्रारंभिक स्थिति के ही जैसा रहेगा। ठीक है, 270 डिग्री और 360 डिग्री। ठीक है, चार, देखिए घूर्णन सममिति का क्रम चार है तो चार कोण बनाएगा, यानी 90 डिग्री पे हम घुमाएंगे तो उसका जैसा प्रारंभिक स्थिति था वर्ग का वैसा ही रहेगा। 180 डिग्री घुमाने पे भी उसी तरह का रहेगा, 270 डिग्री घुमाने पे भी जो वर्ग है उसी तरह दिखेगा वर्ग के ही जैसा, 360 डिग्री घुमाने पे भी उसी तरह दिखेगा। तो इसी को घूर्णन सममिति का क्रम कहते हैं और ये हो गया उसका कोण। ठीक है, तो इस तरह हम क्वेश्चन नंबर पहला का आंसर दे देंगे। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का पहला, एक समचतुर्भुज में कितने सममिति का अक्ष है? तो देखिए एक एक समचतुर्भुज के दो सममिति की रेखाएं होती हैं। समचतुर्भुज एबीसीडी में, यहाँ पे देखिए समचतुर्भुज दिया हुआ है, तो समचतुर्भुज क्या होता है, चारों भुजा बराबर। ठीक है, तो इसमें देखिए समचतुर्भुज एबीसीडी में एसी और बीडी दोनों विकर्ण सममिति की रेखाएं हैं। तो देखिए समचतुर्भुज में चारों भुजा बराबर होता है और जो एक दूसरे के उल्टा में जो भुजा है वो क्या होता है, समानांतर। तो यहाँ पे देखिए इसका घूर्णन सममिति की रेखाएं कौन कौन है, ए बी, ए सी और बी डी। ठीक है, तो इसमें सममिति का अक्ष कितना है, दो है। देखिए क्योंकि देखिए यहां से अगर इसको हम अक्ष मान लें तो देखिए इधर वाला हिस्सा और ऊपर वाला हिस्सा क्या है, एक जैसा है। अगर इसको हम अक्ष मान लें तो बायां हिस्सा और दायां हिस्सा क्या है, एक जैसा है। ठीक है, तो इसका सममिति सममिति अक्ष कितना है, दो। तो पहला में पूछ रहा है एक समचतुर्भुज में कितने सममिति का अक्ष है, तो दो देंगे इसका आंसर। दूसरा हम कह रहा है एक समचतुर्भुज का घूर्णन सममिति का क्रम क्या है। अब देखिए इसको घूर्णन सममिति का क्रम निकालना है तो देखिए अगर इसको हम घुमाएंगे, ठीक है, मान लीजिए ए बी नीचे है तो इसको हम यहाँ पे लाते हैं, ठीक है, एक बार घुमाते हैं तो पहले जैसा नहीं रहेगा, ठीक है, जैसा है वैसा नहीं रहेगा ये, क्योंकि ये वाला देखिए यहाँ पे आ जाएगा, इसको अगर घुमाए तो, और ये भी इधर आ जाएगा, तो ये घूर्णन सममिति का क्रम इसमें कितना है, शून्य है, क्योंकि ये अगर इसको हम घुमाएं तो ये जैसा दिख रहा है वैसा नहीं दिखेगा। ठीक है, दूसरा इसका बदल जाएगा रूप, इसीलिए ये घूर्णन सममिति आकृति नहीं है, तो इसीलिए इसका घूर्णन सममित क्रम भी कुछ नहीं होगा। ठीक है, तो इसका शून्य होगा आंसर। तो क्वेश्चन नंबर दूसरा का पहला में हम लिखेंगे समचतुर्भुज में सममिति का अक्ष दो है। ठीक है, इसमें कितना अक्ष है, सममिति का अक्ष दो है, क्योंकि हम अभी देखे थे कि ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा क्या होगा, बड़ा एक जैसा, और बाएं हिस्सा और दाएं हिस्सा एक जैसा है, इसलिए इसका अक्ष कितना है, दो है। अब दूसरा में देखिए एक समचतुर्भुज का घूर्णन सममिति का क्रम क्या है, तो देखिए तो दूसरा में हम लिखेंगे समचतुर्भुज का घूर्णन सममिति का क्रम शून्य है। तो पहला में दो आंसर होगा, दूसरा में शून्य। ठीक है, तो घूर्णन सममिति में देखिए क्या होता है कि अगर उसको हम कोई भी आकृति को घुमाएं तो अगर घुमाने पे पहले ही जैसा हो, उसका जैसा पहले था उसी तरह का अगर घूमने के बाद भी रह जाए तो उसी को घूर्णन सममिति आकृति कहेंगे। ठीक है, घूर्णन सममित आकृति। अगर नहीं रहे तो उसका क्रम क्या हो जाएगा, घूर्णन सममिति का क्रम शून्य हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन, अंग्रेजी वर्णमाला से तीन अक्षर लिखिए जिनका दो सममिति का अक्ष हो और घूर्णन सममिति का क्रम भी दो हो। तो देखिए क्वेश्चन नंबर तीन में कौन कौन होगा, तो देखिए तो देखिए पहले हम ए बी सी डी लिख लेंगे। कह रहा है अंग्रेजी वर्णमाला से तीन अक्षर लिखिए, तो देखिए इसमें हम पता करेंगे कौन सा तीन अक्षर में क्या कह रहा है कि तीन अक्षर लिखे जिनका दो सममिति का अक्ष हो और घूर्णन सममित का क्रम भी दो हो। तो देखिए कौन कौन होगा, अगर ए को हम घुमाएंगे, ठीक है, तो पहले जैसा नहीं रहेगा। अगर 90 डिग्री भी घुमाएं या 180 डिग्री भी घुमाएं तो पहले जैसा नहीं रहेगा। बी भी नहीं रहेगा, सी भी नहीं, डी भी नहीं, ई भी नहीं रहेगा। देखिए घुमाने पे एफ भी नहीं रहेगा पहले जैसा, जी भी नहीं रहेगा, एच रहेगा। देखिए एच को अगर इस तरह घुमा दें, देखिए एच को हम इधर से भी देखेंगे तो एच ही दिख रहा है। ठीक है, तो इसी को घूर्णन सममिति कहते हैं। अब देखिए ए उल्टा हो गया, ये सब तो नहीं दिख रहा पहले जैसा, लेकिन एच देखिए अभी भी लग रहा है कि सीधा ही है, तो इसी को क्या कहते हैं, घूर्णन सममित आकृति। अब देखिए कह रहा है एच में कि तीन अक्षर लिखे जो दो सममिति का अक्ष हो। अब देखिए एच में कितना सममिति का अक्ष है, तो एक हम इधर से खींच सकते हैं, देखिए ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा बराबर होगा, और एक इधर से खींच सकते हैं तो बाएं हिस्सा और दाएं हिस्सा बराबर होगा। और घूर्णन का कह रहा है कि जिनके दो सममिति का अक्ष हो, तो दो सममिति का अक्ष है, देखिए एक खड़ी रेखाएं एक पड़ी रेखाएं, ठीक है, ऊपर जैसा है, ऊपर का हिस्सा आधा से और नीचे का हिस्सा आधा से एक ही जैसा है। जैसे देखिए फिर से यहाँ पे एच इस तरह से हम बनाते हैं, तो इसका देखिए अक्ष कितना कितना होगा, देखिए ये सममित अक्ष हो गया, सममिति अक्ष, एक इधर से देखिए ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा बराबर हो गया। अब एक बीच से हम ले लेंगे, देखिए खड़ी रेखाएं, तो बायां हिस्सा और दायां हिस्सा क्या होगा, देखिए बराबर है, तो दो अक्ष हो गया इसमें, तो दो अक्ष वाला पूछ रहा है और घूर्णन सममिति भी का क्रम भी दो हो, तो देखिए फिर से हम एच लिखते हैं यहाँ पे, तो एच को हम इधर से भी देखें तो एच ही दिखेगा, ठीक है। फिर से देखें उलट दो बार इसको देखिए, अगर हम इसको उलट दें एक बार, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पे हम इसको उलट के लिख रहे हैं, देखिए तो इसी तरह देखिए, फिर इसको उलट दें तो इसी तरह दिखेगा, यानी दो बार में ये अपना पहले जैसा स्थिति प्राप्त कर ले रहा है, ठीक है। पहला 180 डिग्री, दूसरा 360 डिग्री में अपना पहले जैसा स्थिति प्राप्त कर ले रहा है। तो इसका क्या कह रहा है ये कि घूर्णन सममिति का क्रम भी दो हो, तो दो क्रम है इसका, घूर्णन सममिति का क्रम भी दो है, 180 डिग्री सममिति का क्रम क्या है, 180 डिग्री और 360 डिग्री, ठीक है। देखिए 180 डिग्री पे इसी तरह दिखेगा, फिर से 360 डिग्री पे पहले जैसा हो जा रहा है, तो इसी को हम कहते हैं घूर्णन सममिति का क्रम। तो दो होगा इसका, घूर्णन सममिति का क्रम भी दो है और इसका अक्ष भी दो है, तो एच हो जाएगा एक तो, ठीक है। और दूसरा अक्षर देखिए कौन होगा, आई। आई को भी देखिए अगर हम इस तरह से देखेंगे तो आई ही दिखेगा, तो एच आई हो गया। आई में भी देखिए दो अक्ष होगा, एक बायां हिस्सा दायां हिस्सा एक जैसा है, ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा आधा से एक जैसा है, तो इसमें भी कितना होगा, सममिति का अक्ष दो होगा और घूर्णन सममिति भी दो होगा, क्योंकि देखिए आई को अगर हम लिखें, देखिए इस तरह से घुमाएं तो कितना हो जा रहा है 180 डिग्री, और फिर से घुमाएं तो 360 डिग्री, यानी इसका भी सममिति क्रम कितना है, दो है। अब देखिए जे में तो होगा नहीं क्योंकि इसका कोई अक्ष नहीं है जे में, के में भी नहीं, एल में भी नहीं, एम में भी नहीं, एन। अब देखिए एन, एन देखिए एन को अगर हम इधर से भी देखें तो एन ही लगेगा, ठीक है। देखिए एन को अगर हम इस तरह लिखें और इसको उल्टा भी देखें तो एन ही लग रहा है, तो ये भी घूर्णन सममित आकृति है, ठीक है। तो इसका भी देखिए अगर हम तो एन तो घूर्णन सममित आकृति है, लेकिन इसमें अक्ष नहीं है देखिए एक भी, क्योंकि एन का न तो ऊपर का हिस्सा आधा से बराबर होगा और नीचे का हिस्सा, ठीक है, आधा से बराबर है, ना ही इसका बायां हिस्सा आधा से और दायां हिस्सा एक जैसा दिख रहा है, तो एन नहीं होगा इसका। देखिए एन में कोई अक्ष नहीं होगा, तो कौन होगा देखिए ओ होगा, क्योंकि ओ में देखिए ओ को इधर से भी देखिए तो वही दिखेगा, ठीक है। तो इसका भी घूर्णन सममिति दो बार है, देखिए 180 डिग्री में भी ओ दिख रहा है और 360 डिग्री में पहले जैसा हो गया, ठीक है। इसका अक्ष भी देखिए दो है ओ का, एक इधर से हम अक्ष ले सकते हैं, एक इधर से, ठीक है, यानी बाएं हिस्सा दाएं हिस्सा एक जैसा है, ऊपर हिस्सा और नीचे का हिस्सा एक जैसा है। तो कौन कौन हो जाएगा देखिए एच आई ओ हो गया, तीन अक्षर तो मिल गया और एक अक्षर एक्स भी हो जाएगा। एक्स में भी देखिए इधर से भी देखेंगे तो एक्स होगा, 180 डिग्री में देखिए एक्स दिख रहा है और इधर से भी 360 डिग्री में भी एक्स ही दिख रहा है, तो एक्स का भी घूर्णन सममिति अक्ष दो होगा। देखिए ऊपर का हिस्सा और नीचे का हिस्सा आधा से बराबर है, दायां हिस्सा और बायां हिस्सा एक जैसा है। तो हमें बस तीन ही अक्षर लिखना है, क्योंकि क्वेश्चन में कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला से तीन अक्षर लिखिए जिनका दो सममिति का अक्ष हो और घूर्णन सममिति का क्रम भी दो हो। तो कौन कौन हम लिख देंगे देखिए कोई भी लिखेंगे एच आई ओ एक्स में से कोई भी तीन अक्षर लिख देंगे, ठीक है, तो आंसर हो जाएगा। तो हम इसका आंसर लिख देते हैं, देखिए इधर क्वेश्चन नंबर तीसरा का आंसर हो जाएगा H comma I comma O, ठीक है। एक्स भी लिख सकते हैं आप, जो मर्जी है, एच आई ओ एक्स में से कोई भी तीन, तो हम एच आई ओ लिख दिए हैं यहाँ पे। तो क्वेश्चन नंबर तीन का ये हल हो जाएगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार, तो क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है एक अर्धवृत्त में कितने सममिति के अक्ष होते हैं, क्या एक अर्धवृत्त घूर्णन सममिति है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार में कह रहा है कि अर्धवृत्त, तो अर्धवृत्त किस तरह का होता है देखिए इस तरह का अर्धवृत्त होता है, ठीक है, आधा वृत्त, वृत्त का आधा। अब कह रहा है एक अर्धवृत्त में कितने सममिति के अक्ष होते हैं, तो देखिए सममिति का अक्ष कितना होगा, देखिए एक ही होगा, बस इसका बायां हिस्सा और दायां हिस्सा क्या होगा, एक जैसा होगा। देखिए बायां हिस्सा दायां हिस्सा एक जैसा है, ठीक है।
तो इसका अक्ष कितना हो गया, एक हो गया, सममिति अक्ष एक हो गया, क्योंकि अगर हम इधर से लेंगे तो ऊपर का हिस्सा आधा से अलग है और नीचे का हिस्सा आधा से अलग है, तो इसका अक्ष कितना हो गया, एक। और कह रहा है कि क्या एक अर्धवृत्त घूर्णन सममिति है, सममित है, घूर्णन सममित है। तो देखिए अगर इसको हम घुमाएंगे, मान लीजिए कॉपी को इस तरह से हम घुमाएं तो देखिए पहले जैसा नहीं रहा, इधर से भी देखिए पहले जैसा नहीं रहा, ठीक है। जैसे कि अर्धवृत्त है ये, देखिए मान लीजिए ये अर्धवृत्त है, ठीक है, तो इसको अगर हम घुमाएं तो देखिए दूसरा आकृति बन जा रहा है, इधर से भी घुमाएंगे तो देखिए पहले जैसा नहीं रहा है, तो इसमें ये क्या हो गया, घूर्णन सममित आकृति नहीं है, ठीक है। घूर्णन मतलब घुमाना, जैसे एच आई ओ को हम इधर से भी देखेंगे तो एच आई ओ ही दिख रहा है, तो इसी को घूर्णन सममिति सममित आकृति कहते हैं, ठीक है। उसी तरह ये नहीं है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा चार में देखिए, यानी इसका सममित अक्ष कितना होगा, एक, और एक क्या एक अर्धवृत्त घूर्णन सममिति है, तो एक कॉमा नहीं। दो आंसर पूछ रहा है, पहला हम पूछ रहा है कि एक अर्धवृत्त में कितने सममिति के अक्ष होते हैं, तो हम एक देंगे, देखिए एक अक्ष है, और क्या एक अर्धवृत्त घूर्णन सममित है, तो नहीं है, तो हम नहीं देंगे इसका आंसर, ठीक है। दो आंसर पूछ रहा है तो देखिए दो आंसर लिखेंगे हम कॉमा दे करके, ठीक है, इस तरह से। तो देखिए क्वेश्चन नंबर चार में हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, या तो इस तरह से आंसर दे देंगे या एक अर्धवृत्त में एक सममिति अक्ष होते हैं, ठीक है, इस तरह से भी लिख देंगे। देखिए डायरेक्ट एक लिखने से अच्छा इस तरह से लिख देंगे ताकि समझ में आए, एक अर्धवृत्त घूर्णन सममित नहीं है, तो देखिए नहीं यहाँ पे लिखें तो इस तरह से भी हम लिख सकते हैं इसका आंसर, तो ज्यादा अच्छा रहेगा, समझ में आएगा पढ़ने में कि एक अर्धवृत्त में एक सममित अक्ष होते हैं और एक अर्धवृत्त घूर्णन सममित नहीं है। तो इस तरह से देखिए हम इसका आंसर लिख सकते हैं।